चारो तरफ शादी का सीजन है और चारो ही तरफ खुशी का महौल और हर खुशी की महौल में शुमार है शहनाई की गूंज जी यहां विल्कुल ठीक सुना आपने और जिस तरह से शादी में बदलाव होते जा रहे हैं जिस तरह से पहले शादी होती थी पहले विदाईया होत थी अब विदाई अलग धंग से होती है आपने अक्सर देखा होगा कि धुलन आज कल हेलिकॉप्टर में अपनी विदाई करती है और ठीक अपर ये शहर का चलन हेलिकॉप्टर विदाई का ये चलन जा पहुचा है गां नस्ता आपका स्वागत है इन्याने उसके डिजिटल विदाईयों का तरीका एक ऐसा ही तरीका को वारल हो रहा है और जिसके चर्चे हर तरफ है जहां पर दुला अपनी दुलन को हेलिकॉप्टर में लेने पहुचा और जिसके बाद सभी गांवाले ये नजारा देखते ही रहे गया और उनका मुन खुला कांग खुला रहे गय आमको बता दें कि घर वालों का ये कहना है कि उनके गाउं पर सड़ा खराब थी और आए दिन उनके गाउं वाले वहुचा ता ने इंगे क्ताू आईगी तो केवल है कवर ना नहीं और जिसके लिए उन्होंने साथ लाग दस हजार रुपे भी खर्च के और आपको बता दें कि दुलहन को हेलिकॉप्टर से ले जाया गया और साथ ही जिसके बाद सभी गाउं वाले जैसा कि आप सब जानते हैं कि गाउं में सड़क तक अच्छी पक्की होती है और जहा कि लोग इतना पास ना आ जाए कि किसी का बड़ा हांसा हो जाए तो ये थी एक खबर जिसे सुनने के बाद यकीनन आपके भी होश उड़ गए होंगे और आप ही सोच रहे होंगे कि दुलहे के पिता ने जो भी किया किया क्योंकि ताने सुनने के बाद अक्सर यही होता है और वैसा ही हुआ और दुलहन खुब खुशी-खुशी हेलिकॉप्टर से अपने घर से विदा होकर दुले के घर आ गई। तो आपको ये खबर आखिर कैसे लगी है में कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईए और ऐसे ही खबरों को जानतिया के लिए देखते रहिए इंडिया नियूज नेशनल